हेलो फ्रेंड्स बात करेंगे नंदन डेनिम लिमिटेट के बारे में जो के बहुत बड़ी अपडेट निकल गई है उसके बारे में डिसकस करना चाहूंगा और यह श्टोक तकरीबबन 48-49 रुपिस के असपास ट्रेट करता हूं नजर आ रहा है पांच परसंड की तेजी भी मिल सकते हो भी अनालीसिस करेंगे और जो बड़ी अपडेट निकल गया है हो भी शेयर करने की कोशिस करूंगा तो फ्रेंड्स वीडियो में तक बने रहे हैं जो कि यहां कंपनी स्टेक स्टाइल के बिजनस में काम करते हैं कापट के बिजनस में इस कंपनी का बहुत करने वाला हूं इन करोड में यहां पर मैं सबसे पहले टॉटल इंकम की बात करूँ तो जैसा कि आप आप देख सकते हैं क्वाटर वन में कमने ने इनकम जनरेट किया हो तक्रीबन 723 करोड का जो कि पिछले क्वाटर में 604 करोड का टॉटल इंकम देखना को मिला था यानि इनकम में बड़ोतरी देखना को मिले है लाश्ट यह कोडर वन की बात कर रहे तो तक्रीबन 577 करोड का टॉटल इंकम था तो यह बहुत ही अच्छी तेज़ी देखना को मिले है टॉटल इंकम में इंकम बढ़ेगी तो डेफिनेटल खर्चे भी कहीना की बढ़ते होए इटिंग प्रोफित देखना को मिल रहा है और reaटिंग प्रोफित मैं से अगर हम टेक्स सब कुछ बाद कर तो जो नीर्ट प्रोफित निकल गया आ में रहा है आपट नेज़हाई बहुत बड़ा जंब मihat होया होЭ लगया है दो नजर आवर० के आज यह है तेभी शांदार देखने को मिल रहे हैं तो मुझे लगता है कि जिस तरह से इस कंपनी का चार्ट ओर जिस तरह से कंपनी का बिजनेस देखने को मिल रहा है तो डेफिनिटी यहां पर बड़े वहां से इस टोक तकरीबन 50 रुपे तक का मोमेंटम दिखा चुका है, मुझे लगता है कि आप इस नेक्स टार्गेट तकरीबन 60-60 रुपे तक के भी देखने को मिल सकते है, लेकिन यहां पर कोई गिरावट देखने को मिले कोई करेक्शन नजर आ है, तब यहां पर पोजिशन बनाएं तो बहुती और बेटर रह सकता है, आप चाहे तो 30-35% फिर भी यहां पर पोजिशन बनाई जा सकती है, और करेक्शन में भी आप यहां पर हर एक डिप में पोजिशन बनाई जा सकती है, बहुती बढ़िया यहां पर बनता हुआ नजर आ रहा है, तो डेफिनल्टी फेनेट से स्टॉक्स के बर आपके नजर होनी चाहिए और